देखिए दोस्तों, आपको क्या करना है, आपके जीमेल एप्लीकेशन में आ जाना है। यहाँ पर देखिए मैं मेरा जीमेल एप्लीकेशन में आ चुका हूँ। यहाँ पर मेरे सारे ईमेल दिखाई दे रहे हैं और देखिए राइट में ऊपर कॉर्नर में आपको एक लोगो दिखाई दे रहा है, उस लोगो के ऊपर आपको क्लिक करना है। चलिए इसके ऊपर हम लोग क्लिक कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पर जितने भी आपके मोबाइल में ईमेल आईडी है सारे दिखाई देंगे, सिलेक्ट कर लेना, कोई भी अपना ईमेल आईडी हो तो सिलेक्ट कर लेना। तो मुझे पहला वाला जो दिखाई दे रहा है शॉर्ट वीडियो, इसके अंदर का पासवर्ड मुझे नहीं पता क्या है। तो अभी क्या ट्रिक यूज़ करने वाले हम लोग, सिंपल यहाँ पर गूगल अकाउंट के ऊपर क्लिक करने वाले हैं। चलिए स्टेप बाय स्टेप आपको भी मोबाइल में इसी तरह से करना है वीडियो देखकर। गूगल अकाउंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको क्या करना है, स्क्रॉल करना है साइड में इस तरह से। चलिए इस तरह से मैं करता हूँ और देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन यहाँ पर बता रहा है सिक्योरिटी का, तो हमें क्या करना है, इस सिक्योरिटी वाले ऑप्शन में इंटर हो जाना है। चलिए यहाँ पर हम लोग इंटर हो जाते हैं। जैसे ही दोस्तों इंटर होएंगे, यहाँ पर आपको देखिए पासवर्ड चेंज ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उसमें नहीं जाना है, मतलब मैंने ये पासवर्ड चेंज किया था। और देखिए यहाँ पर एक नीचे का ऑप्शन है पासवर्ड, तो हमें क्या करना है, इस पासवर्ड वाले ऑप्शन में ही इंटर करना है। चलिए यहाँ पर हम लोग पासवर्ड वाले ऑप्शन में इंटर हो जाते हैं। अभी दोस्तों पूरा यहाँ पर अभी दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए इंटरफेस कुछ इस तरह से आ रहा है। सिंपल आपको कोई टेंशन लेना नहीं है और सिंपल फॉरगेट पासवर्ड के ऊपर क्लिक करके ले लेना है। चलिए क्लिक करके लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए बोल रहा है इंटर द लास्ट पासवर्ड, तो वो यहाँ पर पासवर्ड आपको याद है तो इंटर कर देना और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना। तो मुझे तो नहीं याद है, तो मैं कुछ अलग ट्रिक यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ। अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से ट्राई अनदर वे के ऊपर क्लिक करेंगे। चलिए ट्राई अनदर वे के ऊपर हम लोग क्लिक कर दे। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर न्यू पासवर्ड और कंफर्म न्यू पासवर्ड का ऑप्शन आ गया है। तो चलिए मैं मेरा फटाफट यहाँ पर इंटर कर लेता हूँ पासवर्ड। चलिए अभी दोस्तों यहाँ पर मैंने मेरा पासवर्ड इंटर करके ले लिया हूँ और सिंपल हम लोग चेंज पासवर्ड के ऊपर क्लिक करेंगे। चलिए यहाँ पर देखिए ये पासवर्ड चेंज हो चुका है। तो दोस्तों आपको अभी पता तो चल गया है आपका पासवर्ड क्या है, क्योंकि आपने यहाँ पर न्यू पासवर्ड इंटर किया है। सिंपल क्या करना है, गेट स्टार्ट के ऊपर क्लिक करके ले लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर अभी देखिए फ्यूचर में आप लोग कभी पासवर्ड भूल जाते हो या फिर आपको रिकवर करना है तो आप लोग क्या करेंगे, फ़ोन नंबर यहाँ पर ऐड कर सकते हो, क्योंकि ओटीपी आएगा तो आपको ईजिली हो जाएगा। आप लोग किस तरह से यहाँ पर पासवर्ड चेंज करना है वो चेंज कर सकते हो। देखिए रिकवरी मेल, आप लोगों को रिकवरी मेल मतलब कोई भी ईमेल आईडी अपना दे दो, उसी के ऊपर ओटीपी आएगा, तो वो भी यहाँ पर ऐड करना बहुत ही ज़रूरी होता है। मैंने ऐड नहीं किया था तो मैं फॉरगेट पासवर्ड के ज़रिए आपको बता दिया किस तरह से यहाँ पर आप लोग रिकवर कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसी लगी बता देना कमेंट में, पसंद आए लाइक कर देना यार, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।